जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Guruji world exam study platform में। उम्मीद है आप और आपका परिवार बेहतरीन और उम्दा होगा। आज की सुपरफास्ट वीडियो विश्व पर्यावरण यानी वर्ल्ड एनवायरनमेंट पर आधारित है। हम इस वीडियो में फटाफट जानेंगे कि आखिर पर्यावरण दिवस कब मनाते हैं, कितने देश हिस्सा लेते हैं, क्या इस साल की थीम रही है, कौन देश मेजबानी कर रहा है इस वर्ष, और दोस्तों स्टॉकहोम सम्मेलन या फिर भारतीय पर्यावरण आधुनिक संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है, या बहुत सी ऐसी डिटेल जो आपको जाननी चाहिए। तो पाँच मिनट के ऐसे फैक्ट धड़ाधड़ आपको देखने चाहिए। हम सभी को पता है कि प्रत्येक साल 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है, यानी एक दिन ऐसा आता है साल में जिसमें हम World Enviornment Day मनाते हैं। जो तिथि है वो है 5 जून। आपको मैं बता दूं कि आखिर वजह क्या है, किसी भी चीज़ को मनाने के लिए कोई एक वजह होती है। तो चलिए जानते हैं कि आखिर वजह क्या है। ये समुद्री प्रदूषण जो हमारा पॉल्यूशन होता है, over population, global warming, sustainable consumption और वाइल्ड लाइफ क्राइम जैसे पर्यावरणीय मुद्दों पर जागरूकता बढ़ाने के लिए एक मंच रहा है। क्लियर है? अगर हम बात करें दोस्तों आगे कि भाई विश्व पर्यावरण दिवस जो एनवायरनमेंट डे होता है, यह पर्यावरण सम्मेलन हर साल 143 से अधिक देशों की भाग-, भागीदारी रहती है। यानी इस सम्मेलन में जो 5 जून को मनाया जाता है, यह एक ऐसा मंच है दोस्तों, यहाँ पर 143 से अधिक देशों की भागीदारी रहती है। यह भी फैक्ट एग्जाम में पूछा गया है। आपको मैं बता दूं कि विश्व पर्यावरण दिवस मनाने की शुरुआत साल 1973 में की गई थी। आपके दिमाग में एक फैक्ट बहुत घूमता होगा कि सर 1972 में इसकी शुरुआत हुई या 1973 में हुई या 1974 में हुई। बेटा याद रखिएगा कि 1972 में स्टॉकहोम सम्मेलन में तय किया गया, 1973 में इसे मनाया गया, फिर 1974 में देश छोड़ो हर देश के कई कई प्रांतों में 1974 से पूरी तरीके से मनाया गया। समझने की कोशिश करिएगा, जब भी पर्यावरण दिवस मनाया जाता है उसमें एक नई थीम जोड़ी जाती है। अब वो नई जो थीम जोड़ी जाती है वो जान लेते हैं कि इस बार की जो नई थीम है वो क्या है। देखिएगा, इस बार विश्व पर्यावरण दिवस 2022 की जो थीम है वो है only one earth. Only one earth का मतलब है कि केवल एक पृथ्वी। इस बार की 2022 की जो थीम है ओनली वन अर्थ, क्यों? क्योंकि ये एक रीजन रहेगा। क्वेश्चन में ये भी पूछ सकता है कि भाई 2022 की जो थीम है वो ओनली वन अर्थ क्यों रखा गया, इसका कारण बताओ। तो कारण तो दोस्तों है तभी तो रखा गया। तो चलिए हम जान लेते हैं कि भाई 2022 की जो थीम है केवल एक पृथ्वी, ये भी ऑप्शन में मिल सकता है, या ओनली वन अर्थ ऐसे हिंदी में भी मिल सकता है। तो चलिए जान लेते हैं कि आखिर वजह क्या रही है। 1972 में एक स्टॉकहोम सम्मेलन हुआ था, तो पहला पॉइंट नोट किया जाए। उन्नीस सौ साल के 1972 में एक स्टॉकहोम सम्मेलन हुआ था, इसमें यह तय किया गया था कि भाई World Enviornment Day बनाया जाएगा। क्लियर है?
उसमें क्या रखा गया था जब हम 1972 की बात कर रहे हैं? 1972 दोस्तों, जिस समय आप पैदा भी नहीं हुए होंगे। फिलहाल अगर मैं बात करूं तो 1972 के स्टॉकहोम सम्मेलन के नारे में ए, केवल एक पृथ्वी था, मतलब उसमें भी एक जो थीम थी उसमें भी जो 2022 की थीम है बिल्कुल सेम रखी गई है। आखिर ऐसा वजह क्या है? वजह दोस्तों 1972 को रिपीट करने के लिए यह है कि 50 साल पूरे हो चुके हैं। 50 साल बाद भी यह सच्चाई अभी भी कायम है कि यह ग्रह हमारा एकमात्र घर है, तो इसीलिए कहा गया कि केवल एक पृथ्वी इसकी थीम इस साल 2022 की रखी जाए। अब हम जानते हैं दोस्तों यहां पर इतिहास, विश्व पर्यावरण दिवस का इतिहास क्या रहा है। विश्व पर्यावरण दिवस की स्थापना 1972 में संयुक्त राष्ट्र के द्वारा, पॉइंट को नोट किया जाए, ह्यूमन एनवायरनमेंट डे पर स्टॉकहोम सम्मेलन आयोजित किया गया। स्टॉकहोम सम्मेलन कब हुआ? 1972 में हुआ। 5 से 16 जून तक यह स्टॉकहोम सम्मेलन चला और यह 1972 में स्टार्ट हुआ था। याद रखिएगा कि इस समय जब 1972 का स्टॉकहोम सम्मेलन शुरू हो रहा था, जिस समय चल रहा था, उस समय 119 देशों ने इसमें हिस्सा लिया था। वर्तमान में अगर पर्यावरण में पूछा जाए तो 143 से भी ज़्यादा देश हिस्सा लेते हैं। तो ये पॉइंट नोट किया जाए कि स्टॉकहोम सम्मेलन में कितने देशों की भागीदारी रही, तो 119 देशों ने, ठीक है ना। चलिए, सभी ने एक धरती के सिद्धांत को मान्यता देते हुए हस्ताक्षर किए। इसके बाद, किसके बाद? 1972 के बाद 5 जून को सभी देशों में विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाने लगा। याद रखें कि 1973 से शुरू हुआ, 1974 में पूरे अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में देशों ने मनाया इस चीज को। मैं एक और चीज जोड़ूंगा कि विश्व पर्यावरण दिवस भारत में 19 नवंबर यानी 19 नवंबर 1986, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जब भी हम बात करते हैं कि भाई पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब आया, तो 1986 में पर्यावरण संरक्षण आया, ठीक है। ये बात फैक्ट के रूप में आपको नोट करनी चाहिए, बहुत आसान नहीं है, बहुत टफ भी नहीं है। चलिए एक बार हम और थीम को दोहराने की कोशिश करेंगे कि क्या है इस साल की थीम। विश्व पर्यावरण दिवस 2022 की मेजबानी कौन कर रहा है, तो सबसे पहले ये नोट किया जाए, ये नया पॉइंट है कि मेजबानी कौन सा देश कर रहा है 2022, तो स्वीडन कर रहा है। इस बार World Enviornment Day की जो 2022 की थीम है वो केवल एक पृथ्वी है, जिसको हम ओनली वन अर्थ कहते हैं। इस मुहिम का नारा दोस्तों क्या है? केवल एक पृथ्वी है, प्रकृति के साथ सद्भावना में रहना, यही दोस्तों इसका नारा है, ये नोट किया जाए। थीम क्या है? केवल एक पृथ्वी। नारा क्या है? प्रकृति के साथ सद्भावना में रहना। मेजबानी कौन कर रहा है? स्वीडन कर रहा है। सबसे पहली बार कब मनाया गया पर्यावरण दिवस? 1972 में इसका सम्मेलन हुआ, 1973 से स्टार्ट हुआ, 1974 में सभी देशों ने मिलकर मनाया, ठीक है।
क्यों रखा गया थीम का नाम केवल एक पृथ्वी? फिर से दोहराऊंगा, 50 साल होने के बाद केवल पृथ्वी एक नारा है जो 1972 के स्टॉकहोम सम्मेलन में इसको रिपीट किया गया, उसे आज फिर से अपनाया गया है। बस इतनी सी बात है। संयुक्त राष्ट्र संघ ने पर्यावरण के प्रति वैश्विक स्तर पर राजनीतिक और सामाजिक जागृति लाने हेतु वर्ष 1972 में इसकी शुरुआत की थी। 1972 का मतलब है कि हम स्टॉकहोम सम्मेलन की तरफ इशारा कर रहे हैं। हम दोस्तों जानते हैं कि हमारे लिए एनवायरनमेंट इतना ज़रूरी है जितना हमारे जीवन के लिए जल ज़रूरी है। इसलिए एनवायरनमेंट अगर शुद्ध रहेगा तभी हम एक लंबी ज़िंदगी को जी पाएंगे। हम उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही सटीकता क्रम में आपके माइंड में, आपके मस्तिष्क में समाहित हुई होगी। हम उम्मीद ये भी करते हैं कि यह वीडियो आप सभी लोगों तक पहुंचाएंगे, जागरूकता के लिए जागरूक करेंगे लोगों को, और हर बच्चे तक, हर व्यक्ति तक, हर बहन तक, हर गृहिणी तक इस वीडियो को जन जन तक पहुंचाएंगे। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद। GURUJI WORLD EXAM STUDY ऐसी बेहतरीन डिटेल, बेहतरीन नॉलेज आपके माइंड में कम समय के अंदर सेट करता रहेगा। जय हिंद, वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद।